शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम धन संपदा शत्रु बुद्धि विनाशाय दीपम ज्योति नमोस्तुते। जय माता दी दोस्तों, हर हर महादेव। आप सभी ने भी संध्या दीप के बारे में सुना होगा। आप सभी भी संध्या दीपक घर का मंदिर हो या मुख्य द्वार पर ज़रूर से प्रज्वलित करते होंगे, परंतु इसका सही नियम, सही विधि बहुत कम लोग जानते हैं, जिस कारण से जीवन भर दीपक प्रज्वलित करते रह जाते हैं, परंतु जीवन में सुख समृद्धि धन संपदा उनके नहीं आ पाती। इसके पीछे कुछ विशेष नियम कहे गए हैं, जिनका अगर आप सही विधि से पालन करते हैं, सही विधि से, मात्र एक सही विधि से घर के मुख्य द्वार पर और घर के मंदिर में दीपक लगा देते हैं ना, तो आप सभी यकीन मानिए उसी क्षण से आपके कष्ट मिटने आरंभ हो जाएंगे। घर में सकारात्मकता का नाश, सकारात्मकता भर जाएगी, नकारात्मकता का नाश होगा। वास्तु दोष, पितृदोष या अन्य तरह की जो पीड़ा बाधा है वह धीरे धीरे आपके उन सभी का अंत होगा और भगवान का वास घर में आपके धीरे धीरे हो जाएगा। हम सभी जानते हैं दीपक जो है हमारे घर में, हमारे परिवार में सकारात्मकता जीवन में प्रकाशमान करता है, भरता है और सबसे पहले पूजा में दीपक ही प्रज्वलित किया जाता है। हमारी पूजा पाठ का साक्षी दीपक को कहा गया है। ऐसे में प्रत्येक घर में जो है, आप किसी कारण से कोई पीरियड की स्थिति है, सूतक पातक की स्थिति है, आप नहीं प्रज्वलित कर सकते, तो अपने घर के जो बच्चे हैं उन्हें धीरे धीरे सतमार्ग पर लाते हुए उनसे कहिए कि आज आपकी बारी है, आप दीप प्रज्वलित करें। परंतु दीपक प्रज्वलित करने का सबसे सही समय जो है कहा गया है शास्त्रों में सांझ का समय। सांझ के समय में जिसे गोधूली बेला कहा जाता है, प्रदोष काल का समय कहा जाता है, अमृत बेला कहा जाता है, वह होता है सूर्य अस्त से थोड़ा सा समय, हल्का सा अंधेरा हो, हल्की सी सूर्य की रोशनी हो, तभी जो है दीपक प्रज्वलित कर देना चाहिए। अब आपने कई महिलाओं को देखा होगा सांझ के समय बातों में लगी रहती हैं, मोबाइल पकड़ लेती हैं या अन्य कार्यों में लग जाती हैं। घर में हल्का सा अंधेरा होने लग जाता है और अंधेरा बढ़ते चले जाता है, उसके बाद जो है उन्हें याद आता है कि मुझे अब दीपक प्रज्वलित करना है। नहीं जी, यह पूर्ण रूप से दोष उत्पन्न करने वाला होता है। अंधेरे को काटने का कार्य जो है वह दीपक करता है, अर्थात रोशनी करती है। तो अंधेरा होने से पहले ही हमें दीप प्रज्वलित कर लेना चाहिए। यही दीपक लगाने का सही समय माना जाता है। तो सही समय चुनिए, कष्ट स्वयं मिट जाएंगे। तो आपको सबसे पहले अंधेरा होने से पहले ही, अर्थात सांझ होने से, पूर्ण रूप से अंधेरा होने से पहले ही दीप प्रज्वलित कर लेना चाहिए घर के मुख्य द्वार पर। और साथ ही आप सभी को अपने घर के मंदिर में भी दीप प्रज्वलित कर देना चाहिए इस सही समय पर। अब कई बार सवाल आता है कि घर के मुख्य द्वार पर दीपक लगा रहे हैं तो दाहिनी ओर लगाएं या बाएं ओर। हमेशा दाहिना हाथ प्रत्येक कार्य में, परिक्रमा हो, पूजा स्थल पर बैठने की बात हो, दाहिने हाथ से लिखने की बात हो, दाहिने हाथ से कोई भी कार्य, भगवान को भोग पुष्प समर्पित करने की बात हो, तो दाहिना हाथ ही हमेशा काम में लिया जाता है। तो घर के अंदर आप जब आएँ तो दाहिना आप आपका आपका हाथ दाहिना हो, उस साइड आपको दीप प्रज्वलित करना चाहिए। हमेशा घी का दीपक सर्वोत्तम कहा गया है तो घी का दीपक आपको प्रयोग में लेना है। दीपक का मुख हमेशा पूर्व दिशा या जो है उत्तर दिशा की ओर निर्धारित किया गया है तो इस बात का आप सभी ध्यान रखते हुए घर के मुख्य द्वार पर एक दीपक ज़रूर से लगाएँ। जो भी दीपक काम में ले रहे हैं ना, वह पूर्ण रूप से साफ़ स्वच्छ होना चाहिए। उसमें पहले से पड़ी हुई बाती या पहले से पड़ा हुआ तेल ना हो, वह पूर्ण रूप से साफ़ सुथरा होना चाहिए। मिट्टी का दीपक कई बार काम में लिया जा सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बस वह धूमिल ना हो, वह पूर्ण रूप से जो है खंडित ना हो, कहीं से भी खंडित ना हो, तब तक उसका इस्तेमाल करें। आप आटे का दीपक लगा रहे हैं तो इसे सर्वश्रेष्ठ कहा जाएगा। तो आप सभी को यह दीपक लगाना चाहिए और ऐसे सुंदर भाव करने चाहिए कि भगवान इस दीपक के माध्यम से हमारे घर परिवार में प्रवेश करेंगे। अर्थात निरंतर प्रभु का स्मरण करें, कुल देवी देवता अपने पितरों का ध्यान करें। किसी सरल से विशेष मंत्र के साथ आप सभी को दीपक प्रज्वलित करना चाहिए। जो सर्वप्रथम मैंने मंत्र आपको बताया वह है या स्क्रीन पर दिया हुआ मंत्र जो है शुभम करोति कल्याणम वाला, यह जो है आप सभी को कहना चाहिए। अगर आपको यह मंत्र नहीं आता तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। सामान्य तौर पर नमः शिवाय ओम या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस महामंत्र का जाप करते हुए या कोई अन्य सरल सा मंत्र जाप करते हुए आपको घर के मुख्य द्वार पर दीपक लगाना चाहिए। यकीन मानिए दुख दरिद्र का नाश होगा और हमेशा घर में सकारात्मकता का वास होगा। हमेशा मेहनत से कमाया हुआ धन सुख संतोष के साथ जो घर में आया हुआ हो, उसी का जो है आप सभी को घी लाकर या तेल लाकर या बाती लाकर पूर्ण विश्वास से इसे प्रज्वलित करना चाहिए। यकीन मानिए दुख दरिद्रता का स्वयं अंत हो जाएगा। तो सरल सा कार्य है, प्रत्येक दिन यह नियम बना लीजिए कि घर के मुख्य द्वार पर आपको दीपक लगाना ही है। स्वयं को स्वच्छ कर लीजिए, हाथ पैर कुल्ला इत्यादि धो कहने का अर्थ है हाथ पैर कुल्ला इत्यादि आपको कर लेना चाहिए। स्नान नहीं कर सकते ना शाम के समय, कोई दिक्कत की बात नहीं है। स्नान का भाव करते हुए आप सभी को सच्चे भाव सच्चे मन से साँझ के समय यह दीप जरूर से प्रज्वलित कर लेना चाहिए। आपके जीवन में बहुत सारी इस कार्य को करने से खुशियाँ आ जाती हैं। रोज जो है संभव हो तो थोड़ा सा चावल या फूल का आसन दे दीजिए, नहीं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, दीपक प्रज्वलित कर देना चाहिए। परंतु इसके साथ ही शास्त्र में यह भी कहा गया है, जो माता रानी के स्वरूप है उनके लिए लंबी बत्ती और जो हमारे देव पुरुष होते हैं उनके लिए गोल बत्ती का प्रयोग किया जाना चाहिए। समय समय पर हम सभी को विशेष स्थान जैसे बेलपत्री वृक्ष और पीपल वृक्ष या कदम्ब अर्थात केले वृक्ष, इन वृक्षों में भी दीपक लगाना चाहिए। साथ ही यह बहुत शुभ माना जाता है। घर के मुख्य द्वार पर अगर माँ तुलसी रखी है तो उन पर भी शाम के समय ज़रूर से दीपक लगाना चाहिए। जिस घर में माता तुलसी का विशेष पूजन किया जाता है, उनके आगे दीप प्रज्वलित किया जाता है, जल सुबह के समय समर्पित किया जाता है, उस घर में कभी काल भी प्रवेश नहीं कर पाते, ऐसा शास्त्रों में वर्णित है। तो आप सभी को भी आवश्यक रूप से साँझ के समय एक दीपक सही स्थान पर, सही विधि से, सही तरीके से ज़रूर से लगाना चाहिए। कुछ विशेष उपाय नहीं कर सके, मंत्र जाप, दान पुण्य कुछ विशेष नहीं कर सके तो पूरे दिन भर में भूल चूक के लिए जो क्षमा प्रार्थी होते हुए कि हे प्रभु, मन, कर्म और वचन से भौतिक जीवन का निर्वाह करते हुए कुछ भूल चूक हुई हो तो क्षमा प्रार्थी हूँ, ऐसा कहते हुए आप सभी को सरल सा एक दीपक प्रज्वलित कर लेना चाहिए। जीवन में धीरे धीरे दुख तकलीफ स्वयं मिट जाएगी और मनोकामना पूर्ति आपकी होती हुई जीवन निरंतर प्रभु की ओर बढ़ता चला जाएगा। तो इस तरह से यह जानकारी थी। आप अन्य किस तरह की वीडियोस मुझसे प्राप्त करना चाहते हैं, कोई सवाल हो पूछिएगा। आपका अपना चैनल है, चैनल पर नए हैं तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।